Hello friends, welcome back. Radhe Radhe. आज हम आपको जगन्नाथपुरी उड़ीसा जगन्नाथ महाराज के वहाँ के दर्शन और टूर कराते हैं। भगवान के दर्शन तो नहीं करा पाएँगे मंदिर के, क्योंकि वहाँ का फ़ोन नहीं अलाउड है, इसलिए देखिए ये जो सबसे पहले आपको दिख रहा है ये कोणार्क टेंपल सूर्य भगवान का मंदिर है, जिसमें कि पूजा नहीं की जाती, केवल टूरिस्ट प्लेस बनाया गया है। इसमें अंदर ईंटों से दरवाज़ा बंद कर दिया गया, जिससे अंदर एंट्री नहीं है। बाहर बाहर आप घूम सकते हैं अगर पुरी जा रहे हैं। और पुरी अगर आप जाना चाहते हैं, आप प्लान बनाते हैं जगन्नाथपुरी जाने का, तो कभी भी आप दिसंबर मंथ में ना जाएँ, क्योंकि दिसंबर मंथ में वहाँ बहुत ही भीड़ रहती है। इसलिए आप जब भी जाएँ तो और किसी मंथ में जाएँ। ये देखिए एक वहाँ टेंपल है ओंकारेश्वर नाम का, पुरी में ही है। आप किसी भी ऑटो वाले से कहेंगे तो आपको पुरी घुमाएगा लोकल में, तब ये आपको दिखेगा। इसमें ये राम दरबार की फ़ोटो है, इसमें कृष्ण भगवान की, इस मंदिर में कृष्ण भगवान की भी फ़ोटो है और सभी ज्योतिर्लिंगों की भी मूर्तियाँ हैं। ये देखिए एक मंदिर इसमें बना है, भोले बाबा का मुख दिख रहा है उसमें उसमें जीभ है, उसकी फ़ोटो नहीं है हमारे पास। तो उसके अंदर सारे ज्योतिर्लिंग आपको जितने भी द्वादश ज्योतिर्लिंग है वो, और भी जितने ज्योतिर्लिंग हैं, नीलकंठ महाराज, बैजनाथ मंदिर, जितने भी हैं सभी वहाँ पर हैं। तो एक ही जगह आप सभी ज्योतिर्लिंग के दर्शन कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए बलदाऊ का घर है, यहाँ पे दो बिस्तर पड़े हुए हैं जिस पे भगवान सोते हैं। ये उनकी बहन जगन्नाथ महाराज की बहन सुभद्रा है, जो कि पंद्रह दिनों के लिए अपने घर चली जाती हैं, तो उनका मंदिर है। बीच में सुभद्रा एक तरफ बलदाऊ हैं और एक तरफ जगन्नाथ महाराज यानी कि हमारे ठाकुर जी हैं। जब ये अपने घर चली जाती हैं फिर इनको लिवाने जगन्नाथ महाराज जाते हैं, तभी रथ यात्रा निकलती है वहाँ। श्रावण माह में ये जाते हैं। ये बलदाऊ का घर है, जहाँ पर भी अपनी बहन को लेने के बाद जेठ माह में भगवान स्नान करते हैं, तब उनको बुखार आ जाता है, तब यहाँ सोते हैं। ये उनकी मौसी का घर है। अंदर की पिक नहीं लेने दी उन्होंने, इसलिए हमने नहीं ली। इसके अंदर उनकी मौसी रहती हैं जगन्नाथ महाराज की। ये जगन्नाथ टेंपल है। ये इनकी ऊपर जो दिख रही है ध्वजा है, ये इसका ये मानना है कि ये डेली बदली जाती है। अगर जिस दिन ये ध्वजा नहीं बदली जाएगी उस दिन छः महीने के लिए, जिस दिन ध्वजा इसकी नहीं बदली जाती उस दिन छः महीने के लिए उस दिन से मंदिर ये बंद कर दिया जाता है और छः महीने पूर्ण होने पर ही खोला जाता है। इनकी ध्वजा ये जो है ये रोज़ पाँच बजे शाम को बदली जाती है। और अगर आप ध्वजा चेंज करवाना चाहते हैं तो वहाँ पर पैसे जमा करके एक झंडा खरीद के दे सकते हैं, तो आपकी ध्वजा भी वहाँ पे लहरा दी जाएगी। और इसका ये भी होता है कि ये अपोजिट साइड में, जिस साइड में हवा चल रही होगी उसके अपोजिट साइड में ये झंडा जो है वो लहराता रहता है। और फ्रेंड्स जगन्नाथ टेंपल का एक ये भी है कि जब आप जगन्नाथ टेंपल जाएंगे तो वहाँ पे क्या है कि मंदिर के बाहर आपको शोर नहीं सुनाई देगा, बट आप जब मंदिर के अंदर पैर रखेंगे तो आपको समुद्र की ये लगेगा समुद्र बह रहा है हमारे पैरों के नीचे से समुद्र की लहलाहट, कड़कड़ाहट जैसी आवाज़ जो होती है, वो सुनाई देती है। तो उसका भी आप अनुभव कर सकते हैं। अच्छा जो वो जेठ माह में जगन्नाथ महाराज जाते हैं, स्नान करते हैं, उनको बुखार आ जाता है, तब वो वहाँ पे जो दो बिस्तर दिखाया हमने, उन पे लेट के सो जाते हैं। ये जो बिस्तर आपको दिख रहा है, इन पे सो जाते हैं और जो जगन्नाथ टेंपल है, वो पंद्रह दिन के लिए बंद कर दिया जाता है, उसमें भगवान के दर्शन फिर नहीं होते हैं। जब पंद्रह दिन बाद ये दोबारा वापस वहाँ जाते हैं, तभी दर्शन स्टार्ट होते हैं। और वहाँ जगन्नाथपुरी में एक ये भी है कि वहाँ पर वहाँ प्रसाद नहीं चढ़ता है कुछ भी। महाभोग प्रसाद आपको खाने के लिए मिलेगा, उसमें सारे ही जो व्यंजन है वो मिलते हैं, छप्पन भोग का प्रसाद चढ़ता है। मिट्टी के मटके मटके जैसे हैं, आज भी वहाँ चूल्हे पे भोग बनता है और मटकी मटकी एक के ऊपर एक एक के ऊपर एक रखी जाती हैं और भगवान की ऐसी कुछ जगन्नाथ महाराज की कृपा है कि जो वो मटकी है वो ऊपर से पकना स्टार्ट होती है। सबसे पहले ऊपर वाली पकेगी, फिर उसके नीचे उसके नीचे, जबकि और सब जो खाना होता है वो नीचे से पकता है। सबसे पहले ऊपर वाला मटके का खाना पकेगा, फिर सेकंड नंबर, फिर थर्ड, ऐसे सारे पक जाते हैं। इस तरीके से पकता है। Thank you for watching.